क्रिप्टो उत्पाद और NFT और नियमित है और अत्याधिक जोकें बरे हो सकते हैं यह संभव है कि इस तरह के लेंदिन से हुई किसी भी नुकसान के लिए नियामिक साहरा प्राप्त ना हो Hey guys, in this video we are going to be understanding how to create an NFT यह पिक्चर तो सबने खीची होगी laptop या desktop पे paint होता है उसमें drawing भी सबने किया होगा उटके आपने कभी ऐसा सोचा था कि वही picture खीचने का या तो वही painting draw करने का आपको पैसा भी मिल सकता है यार आप believe नहीं करोगे लेकिन दुनिया में लोगों को picture खीचने के और painting draw करने के भी आजकल पैसे मिल रहे है एक 22 साल का लड़का जो कि एक Indonesian student है सुल्तान गुस्तफल गोजाली है अच्छे से नाम ले लिया ये ये 22 साल का जो लड़का है उसने अपनी हजार सेलफीज जो कि उसने पिछले 5 सालों के अंदर खीची थी उसी को एक NFT कलेक्शन के रूप में open CP जाके list करके उसके ये कलेक्शन की इतनी sales हुई कि वो रातो रात millionaire बन गया तो NFTs क्या होते है और आप कैसे उसको बना सकते हो ये हम समझेंगे इस वीडियो में एक real estate example के द्वारा तो NFT का full form होता है non fungible token NFT को समझने के लिए यानि कि non fungible token ये शब्द को समझने के लिए हम पहले समझेंगे fungible क्या होता है और non fungible क्या होता है तब ही तो हमको पता चलेगा न कभी NFT क्या है तो उसको हम बोलते है fungible example के तौर पे आप ऐसा समझो कि आप college में हो आप college में अपने दोस्त के साथ बाहर घूमने गए हो आपने cab book की है और cab का भाड़ा हुआ है 500 रुपे अब 500 रुपे में से आपने decide किया था कि भाई मैं 300 दूँगा तू 200 देना अब वो जो decision हुआ था लेकिन वहां पहुंचने के बाद आपका दोस्त बोलते है कि भाई तू ही अभी 500 दे दे 200 रुपे में तिरको बाद में दे होगी आपने शायद 200-200 की दो और 100 की एक नोट भी दी हो सकती है तो आपने कुल मिला के 500 रुपे की वैल्यू दी है जिसमें आपके दोस्त का 200 रुपे का वैल्यू भी आपने पे किया है अब कल सुबह वो आपस कॉलेज आता है वो कैश लेके आता है या तो आपको यूप 200 रुपे से मतलब है तो आपको 200 रुपे वो कोई भी फॉर्म में मिलेंगे आपके लिए 200 रुपे हो गए उसका मतलब क्या हुआ कि ये चीज जो हुई वो फंजेबल होगी वैल्यू सेम है लेकिन फॉर्म या शेप जो मिलने का और देने का तरीका है वो चेंज हो सकता है लेकिन आप यही situation को थोड़ा सा बदल देते हैं आप assume करो कि आप और अपका दोस्त आप अभी mature हो चुके हैं आप college से pass out हो गये हैं बहुत ही अच्छी job कर रहे हो और धीरे धीरे करके दोनों ही दोस्त businessman हो गये हो और आप करोड़ पती बन गये हो दोनों जन अब दोनों ज जाएंगे तो उसी के चक्कर में आपके जो दोनों बंगलों से वह साथ में हैं अब कल से उटके आप assume करो कि आपका दोस्त बोलता है कि भाई चलना एक काम करते हैं गर शिफ्ट कर लेते हैं घर एक्सचेंज कर लेते हैं तो even though even though carefully understand this even though आपका पूरा सामान आप यह घर में करोगे और आपके फ्रेंड का पूरा सामान ये घर में shift करोगे लेकिन घर दोनों separate है चाहे उसका वैल्यू सेम हो कुछ भी हो घ़결 ओनों separate है और यह 도नों अलग अलग location पे भी है दोनों का जो land पे positioning होगा पूरे ब्रह्मान में पूरे अर्थ में वो भी तो डिफरेंट है राइट तो इसको खाली आपको समझने के लिए मैं बता रहा हूं कि इसको हम बोल सकते हैं नॉन फंजेबल मतलब भले ही वैल्यू सेम होती है आप एक्षेंज भी कर सकते हो लेकिन वो दोनों सेम नहीं है जबकि पह हो तो आपको proof of ownership मिलता है आपको कागजात मिलते है सब कुछ डीड वगेरा मिलता है लेकिन आप जब एक वीडियो या इमेज आप इंटरनेट पे पोस्ट करते हो एक्जामपल के तौर पर यूट्यूब पे या आप इंस्टेग्राम पे पोस्ट करते हो तो क्या कोई कमप आपको proof of ownership देती है, sign करके देती है या as a euro property के तौर पे देती है नहीं देती है तो अब blockchain के थू हम वही proof of ownership ले सकते है by uploading anything on blockchain और उसी को हम बोल सकते है NFTs, non-fungible token, तो NFTs को simple भाशा में अगर समझे तो NFTs are nothing but you getting proof of ownership of something which you have uploaded as a digital file, तो जब आप सुनते हो आजकल के NFT का sale हुआ है, यह picture का sale हुआ है, तो वो picture का या किसी का sale नहीं होता है, picture का sale होता है तो वो तो museum में हो सकता है ना, आप painting खरीद लो, canvas पे, NFTs क्यों खरीद रहे हो, तो NFTs जब बिखता है, वो picture नहीं बिख रहा है, वो actually में एक token बिख रहा है on the blockchain, ध्यान रहे, ownership यानि कि proof of ownership, NFTs के तौर पे किसी भी digital item का हो सकता है, वो picture हो सकता है, video हो सकता है, कोई भी एक animated picture हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो यदि आप भी NFT क्रियेट करना चाते हो, तो कोई भी एक digital file को आप NFT के तौर पे upload कर सकते हो, अब यह upload कहां होगा, NFT marketplaces, कौन से NFT marketplaces, OpenSea हो गया, Rarible हो गया, Foundation App हो गया, बहुत सारे ऐसे टूल्स है, जिसके उपर आप अपना NFT अपलोड कर सकते हो, लेकिन अब बहुत ही जादा important एक चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, वो है smart contracts, अब बहुत सारे लोगों को यही लगता है, कि जब आप OpenSea पे जाते हो, वहाँ पर आप create क्लिक करोगे, आप एक picture या वीडियो अपलोड करोगे, आप कुछ नाम लिखोगे, और click create कर दोगे, तो आपका NFT बन गया, Yes, मैं बना नहीं कर रहा हूँ, वो NFT ही बनता है, OpenSea पे आप list किया, OpenSea पे कोई लेगा, तो NFT sale भी हुआ, लेकिन जो वो proof of ownership on blockchain है, जिसका smart contract एक बनता है, वो smart contract आप as a lister या आप as a NFT creator ओन नहीं कर रहे हो, वो contract हो गया OpenSea shared collection के तौर पे, तो अगर आपको वो custom smart contract बनाना है, तो आप directly OpenSea या ऐसे NFT marketplaces पे जाके, NFTs create नहीं कर सकते हो, using custom smart contract, आपको क्या करना पड़ता है, आपको basically, solidity developers hire करने पड़ेंगे, example, आप कोई भी Fiverr या Upwork में जाके, solidity developers search कर सकते हो, और वहाँ से किसी को hire करो, उनको बोलो कि मुझे ये हिसाब से, custom smart contract बनाना है, वो आपको बना के देंगे, and then they would deploy that, they would import the smart contract on OpenSea, और फिर वो जो NFT आपका OpenSea पे होगा, उसमें आपका custom smart contract होगा, अब क्या ये ज़रूरी है कि आपको custom smart contract बनाना है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, आप चाहे तो foundation.app पे जा सकते हो, Rarible पे जा सकते हो, OpenSea पे जा सकते हो, वहाँ जाके, click करो, create, metamask करके, आपका जो wallet होता है, वो metamask को आप connect करो, उसके बारे में थोड़ी देर में हम बात करेंगे, और वहाँ पर जाके, आप सब कुछ upload करके, ready कर सकते हो, तो ये भी कोई दिक्कत नहीं है, but it's just that, brands और business owners, who are very serious about their NFT collection, और उसके अंदर, अगर आपको custom smart contract चाहिए, तब जाके आप solidarity developers, hire कीजिए, उसके बाद अपना NFTs को यहाँ पर import कीजिए, तो इन simple, रुपे वाले, या land वाले, या flat वाले examples के साथ, यदि आपको NFTs का मतलब समझ में आ रहा है, तो please कृपा करके, इस वीडियो को like कीजिए, subscribe कीजिए, turn on the bell notification कीजिए, and comment कीजिए, कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है, and आपको future में कौन से तरीके topics, NFTs के around, या crypto assets के around चाहिए, वो भी नीचे comment में डाली, तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, NFTs को create करने के लिए सबसे पहला step, आपको एक चाहिए, crypto wallet, अब बहुत सारे crypto wallets है, लेकिन उसमें से metamask एक सबसे popular, most popular है, आप समझो कि shopping websites का अगर म नाम आपको पूछू तो सबसे पहले, mostly आपके दिमाग में आएगा Amazon, क्यों, क्योंकि सबसे बड़ा और सबसे popular, वो एक shopping portal है, वैसे ही, metamask, ethereum blockchain पे सबसे बड़ा है, and the most used है, तो generally, लोग metamask ही use करते है, when they are talking about NFTs, अगर आप Solana blockchain की बात करते हो, तो वहाँ उनका जो wallet है, वो है, phantom, वो ही तरह, दूसरे जो blockchains होते है, change होती है, उसके around आपका wallet change होता रहेगा, तो हम यहाँ पर reference के तोर पे metamask की बात करेंगे, और आगे बढ़ेंगे, तो metamask का wallet set करने के लिए ready हो जाएए, क्योंकि मैं अपने laptop पे जाके, आपको step by step दिखाने वाला हूँ, क कैसे अपका metamask wallet step by step up create कर सकते हो, setting up your metamask account, you just have to visit metamask.io, all right, and let's suppose if I just go to the root url, metamask.io, all you will see is download and download now, so I'll click on download over here or download now, once you click on that, it will give you three different options, one chrome, second ios, third android now, so right now we are into very very early stages of web 3 space, where all these things are coming up, but they are more native to the desktops or the laptops of the world, so please do everything on desktop right now, so that is the reason why I'm gonna go further with chrome thing, and I'm gonna click on install metamask for chrome, and it's gonna open up one new tab, now when it opens up you can see I've already installed, so because of which I've just created one guide over here, that if you have not done this, then what you will see, so if you have not done that any point in time, then probably you will see add to chrome, once you click on that, it will ask you to add the extension, and once you add the extension, it will say welcome to metamask, connecting you to ethereum and decentralized web, we are happy to see you, click on get started, and then you will have two different options, so this is the option which you will select, create a wallet, because you have never done this, create a wallet, click on that, and once you do that, click on I agree, which you will see like this, clicking on I agree, it will ask you to set up your password, minimum eight characters, and agree to the terms, click on create, and this is where you will get your seed phrase, or recovery phase, or secret backup phrase, alright, it's one in the same, all these terms are one in the same, seed phrase, or recovery phase, or secret backup phrase, now this would be in combination of a couple of words, make sure you write this phrase on a piece of paper, like yes, literally write it in a piece of paper, store it somewhere safe, try to do it in two different three, two to three different locations, and trust me, this is actually required, if you are doing it for the first of a time, alright, now once you have written that, just on the next screen, you will be asked to reconfirm that, so make sure you have jotted down actually, because you will have to write it, or select a couple of options, to reconfirm, and then click on next, once you click on next, this is where it says congratulations, you passed the test, keep your seed phrase safe, it's your responsibility, and click on all done, and you are all set, now after this, if you go to your MetaMask account, on the chrome extension, you will be able to see a brand new, fresh account over here, with zero ethereum, and no transactions, alright, so now that you have your MetaMask account, you are ready for NFTs, create, create करने के लिए, ready हो, so assuming that you already have your digital file ready, जो कि आपको NFT के तोर पे convert करना है, या NFT क्रियेट करना है, और उसका proof of ownership, यानि कि NFT क्रियेट करने के लिए, जो एक process, जो कि एक technical term होते है, उसको बोलते है, minting and NFT, तो वो ही हम step by step अभी करने वाले, जैसके मैंने वीडियो में पहले बताया हम OpenSea का reference लेंगे, MetaMask का reference लेंगे, यहाँ समझने के लिए, तो हम OpenSea.io पे जा सकते हैं, वहाँ पर जाने के बाद, आपका MetaMask wallet जो होता है, उसको connect कीजिए, connect करने के बाद, कहीं पे create button ह होगा, उसको आप click कर सकते हो, और यह process के through, जैसे मैंने पहली भी बताया था, यहाँ पर आपका custom smart contract involved नहीं होगा, तो इस वीडियो में हम खाली normal NFT create करने की बाद करेंगे, maybe in future we might talk about the custom smart contract processes as well, तो coming back to the step, हम create click करेंगे, create click करने के बाद आपको कुछ options मिलेंगे, जहाँ पर आप NFTs का नाम लिख सकते हो, नाम लिखने के बाद उसका description लिख सकते हो, description लिखने के बाद कुछ properties भी होगी, जैसे कि properties का मतलब आपका कोई flat अगर आप लेते हो, let's say, तो flat की property हो सकती है, 1BHK 2BHK, 3BHK, 4BHK, 5BHK, फिर उसका semi furnished है या fully furnished है, तो यह सरी जो properties होती है, उसी की तरह, आप NFTs में भी property रख सकते हो, जैसे कि उसका background क्या है, उसमें अगर color है, तो color क्या है, अगर वो एक इनसान का photo है, तो उसका जो face है, वो क्या है, मतलब cute है, white है, dark है, क्या है, so यह स सारी उसको हम properties के तोर पे डाल सकते हैं, जिसको हम trades बोल सकते हैं, तो NFTs जो rare होते हैं, और यह सब जो cheese यह terms बोले जाते हैं, वो किसके basis पे होते हैं, यह जो properties यह trades हम रखते हैं, NFTs के अंदर, उसके basis पे उसका rarity decide होता है, तो यही सब properties भी आप यहाँ पर set कर सकते हो, जो क options में दिखेंगे आपको, वो properties set करने के बाद, आप decide करते हो कि इसको आप Ethereum में डालना चाहते हो, या फिर अपना royalty, अगर यह NFT जब sell होगा secondary market में, तो इसका royalty percentage आपको कितना चाहिए, वो भी आप यहाँ पर set कर सकते हो, वो royalty set करने के बाद, वो जो royalty मिलेगी, वो Ethereum आपको एक gas fee बरनी पड़ेगी, simple भाशा में कहूं, तो transaction fee एक चीज आपको दिमाग में रख लो, जो आपको pay करनी पड़ेगी, अगर आप metadata freeze नहीं करते हो, तो आपको gas fee नहीं बरनी पड़ेगी, I would recommend, अगर आप serious business हो, या seriously NFTs में घुसना चाहते हो, तो please metadata को freeze करिएगा, आप save या create कुछ तो होगा, वो click करने के बाद, आपका NFT पूरा create हो जाएगा, और ये थोड़े ही समय में blockchain पर register हो जाएगा, और आप उसको sell कर सकते हो at a particular price, क्योंकि ये list हुआ, ये आपका mint हुआ, mint करने के बाद, आपको उसका selling price भी डालना पड़ेगा, तो जब आप अपने NFT के page पे जाओगे, वहाँ पर उपर sell का button होगा, वो sell का button आप click करोगे, उसके बाद आपको price point डालने को बोलेगा, price डालने के बाद, अगर आप save करोगे, तो आपको एक one time gas fee be pay करनी पड़ेगी, I assume depending upon अपने wallet से कितनी activity की है, ये नए account पे, और वो list करने के बाद, ये ready to sell हो गया, so congratulations, आपका NFT create हो चुका है, और आप अब NFTs को sell भी कर सकते हो, last but not the least, आप सोचोगे कि अभी तो मैंने NFT create कर दिया, अभी बेचेंगे कैसे, तो सबसे पहला ये business mindset रखना, एक normal mindset मत रखना, NFTs and real estate में बहुत similarity है, सबसे बड़ी similarity तो ये है, कि real estate का घर बनने के बाद उस से ही NFTs list, या sell, या create, या mint करने के बाद ऐसा नहीं है, कि वो तुरंत रातो रात बिख जाएगा, because market में लाखो करोडो NFTs पड़े हुए है, तो आपकी एक promotional या marketing strategy भी होनी चाहिए, marketing skill set भी होना चाहिए, यदि आपको marketing related NFTs के बारे में कुछ वीडियो से हमें कमेंट में बत करने के लिए बनाया गया है, तो किसी भी NFT में इंवेस्ट करने से पहले, या खुद का NFT भी क्रिएट करने से पहले, खुद का रिसर्च जरूर करे, with that being said, this is your host and दोस्त, Digital Pratik, signing off for this video, I'll see you in some another one, till then, take care, bye-bye and stay awesome, God bless, keep smiling and keep researching. आपना हो